अल्लू अर्जुन आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है। फिर सलमान खान आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह वहां से चले जाते हैं। फिर राजपाल आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन bottle खड़ा नहीं होता है, वह भी वहां से चले जाते हैं। उसके बाद ब्रह्मानंदम आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह बहुत खुश होते हैं और 2000 का नोट लेकर वहां से चले जाते हैं। उसके बाद अजय देवगन आते हैं, फिर वह bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह उदास होकर चले जाते हैं। फिर अक्षय कुमार आते हैं और bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह खुश होकर 2000 का नोट लेकर चले जाते हैं। उसके बाद दूसरी बार अल्लू अर्जुन आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह निराश होकर चले जाते हैं। फिर सलमान खान आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह वहां से चले जाते हैं। फिर राजपाल आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह बहुत खुश होते हैं और 2000 का नोट लेकर वहां से चले जाते हैं। उसके बाद ब्रह्मानंदम आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता। उसके बाद अजय देवगन bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह उदास होकर चले जाते हैं। फिर अक्षय कुमार आते हैं और bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह उदास होकर चले जाते हैं। उसके बाद तीसरी बार अल्लू अर्जुन आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह निराश होकर चले जाते हैं। फिर सलमान खान आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह वहां से चले जाते हैं। फिर राजपाल आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह बहुत खुश होते हैं और 2000 का नोट लेकर वहां से चले जाते हैं। उसके बाद ब्रह्मानंदम आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह बहुत खुश होते हैं और 2000 का नोट लेकर वहां से चले जाते हैं। उसके बाद अजय देवगन आते हैं, फिर वह bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह बहुत खुश होते हैं और 2000 का नोट लेकर वहां से चले जाते हैं। फिर अक्षय कुमार आते हैं और bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह वहां से चले जाते हैं। उसके बाद चौथी बार अल्लू अर्जुन आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह निराश होकर चले जाते हैं।
फिर सलमान खान आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह वहां से चले जाते हैं। फिर राजपाल आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह निराश होकर चले जाते हैं। उसके बाद ब्रह्मानंदम आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह खुश होकर 2000 का नोट लेकर चले जाते हैं। उसके बाद अजय देवगन आते हैं, फिर वह bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह खुश होकर 2000 का नोट लेकर चले जाते हैं। फिर अक्षय कुमार आते हैं और bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह खुश होकर 2000 का नोट लेकर चले जाते हैं। उसके बाद पांचवी बार अल्लू अर्जुन आकर bottle को फ्लिप करते हैं। उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह खुश होकर 2000 का नोट लेकर चले जाते हैं। फिर सलमान खान आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह वहां से चले जाते हैं। फिर राजपाल आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह बहुत खुश होते हैं और 2000 का नोट लेकर वहां से चले जाते हैं। उसके बाद ब्रह्मानंदम आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह निराश होकर चले जाते हैं। उसके बाद अजय देवगन आते हैं, फिर वह bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह खुश होकर 2000 का नोट लेकर चले जाते हैं। फिर अक्षय कुमार आते हैं और bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह निराश होकर चले जाते हैं। उसके बाद छठवीं बार अल्लू अर्जुन आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह निराश होकर चले जाते हैं। फिर सलमान खान आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह वहां से चले जाते हैं। फिर राजपाल आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह बहुत खुश होते हैं और 2000 का नोट लेकर वहां से चले जाते हैं। उसके बाद ब्रह्मानंदम आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह खुश होकर 2000 का नोट लेकर चले जाते हैं। उसके बाद अजय देवगन आते हैं, फिर वह bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं, वह उदास होकर चले जाते हैं। फिर अक्षय कुमार आते हैं और bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह खुश होकर 2000 का नोट लेकर चले जाते हैं। उसके बाद सातवीं बार अल्लू अर्जुन आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह निराश होकर चले जाते हैं।
फिर सलमान खान आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह वहां से चले जाते हैं। फिर राजपाल आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह वहां से चले जाते हैं। उसके बाद ब्रह्मानंदम आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह वहां से चले जाते हैं। उसके बाद अजय देवगन आते हैं, फिर वह bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह खुश होकर 2000 का नोट लेकर चले जाते हैं। फिर अक्षय कुमार आते हैं और bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह वहां से चले जाते हैं। उसके बाद आठवीं बार अल्लू अर्जुन आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है, वह निराश होकर चले जाते हैं। फिर सलमान खान आकर bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है। फिर राजपाल आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, लेकिन उनका bottle खड़ा नहीं होता है। उसके बाद ब्रह्मानंदम आते हैं, वह bottle को फ्लिप करते हैं, उनका bottle खड़ा हो जाता है, वह खुश होकर 2000 का नोट लेकर चले जाते हैं। अब बारी है रिजल्ट अनाउंस करने का। पहले स्थान पर है ब्रह्मानंदम जी, जिन्होंने दस हजार रुपए कमाए। उसके बाद दूसरे स्थान पर दो लोग राजपाल और अजय देवगन जी हैं, जिन्होंने आठ आठ हजार रुपए कमाए। उसके बाद तीसरे स्थान पर अक्षय कुमार जी हैं, जिन्होंने छह हजार रुपए कमाए। उसके बाद चौथे स्थान पर अल्लू अर्जुन जी हैं, जिन्होंने दो हजार रुपए कमाए। उसके बाद पांचवें स्थान पर या लूजर कैटेगरी में सलमान खान जी आते हैं, जिन्होंने एक भी रुपया नहीं जीता है।